नमस्कार, मैं विक्रम आप सभी का स्वागत करता हूं अपने YouTube channel the education analyst पर। और आज हम डिस्कस करेंगे कि रूस यूक्रेन युद्ध के दौरान कैसे अमेरिका और यूरोपीय देशों का double standard सामने आया है। रूसी सुरक्षा काउंसिल के डिप्टी सेक्रेटरी मिखाइल पोपोव ने अपने एक वादे से एक सॉरी दावे से भारत समेत पूरी दुनिया को हैरान कर दिया है। अपने दावे में उन्होंने कहा है कि यूक्रेन युद्ध के दौरान ही अमेरिका ने रूस से 43% ज़्यादा तेल यानी हर रोज़ एक लाख बैरल तेल खरीदा है। इसके बाद दुनिया भर में लोगों ने अमेरिका के दोहरे चरित्र को लेकर सवाल उठाए हैं। लोगों का कहना है कि अमेरिका रोज रूस पर प्रतिबंध लगाकर भारत समेत दूसरे देशों को रूस से व्यापार करने से रोक रहा है, लेकिन खुद वहां से ज़्यादा तेल खरीद रहा है। न सिर्फ अमेरिका बल्कि यूरोप से भी लगातार ऐसी खबरें आ रही हैं। ऐसे में आज हम डिस्कस करेंगे कि जंग के बीच कैसे अमेरिका और यूरोपीय देशों के double standard सामने आए हैं, कोई देश किसी दूसरे देश पर पाबंदियां कैसे लगाता है, इससे पहले पाबंदियों के नाम पर अमेरिका ने कैसे कई देशों की इकोनॉमी को तबाह किया था, और सबसे इंपॉर्टेंट जो हम लास्ट में डिस्कस करेंगे कि भारत ने कैसे कई मौकों पर अमेरिकी दबाव के बावजूद देश हित में फैसला किया। So let's get started. देखिए, यूक्रेन रशिया युद्ध के बीच अमेरिका और यूरोपीय देशों का double standard सामने आया है। रूसी सेना यूक्रेन के शहरों में तबाही मचा रही है। इसके विरोध में अमेरिका पाबंदियों के जरिए रूसी राष्ट्रपति व्लादिमीर पुतिन पर लगाम लगाने का लगाने के दावे कर रहा है। अमेरिका, ब्रिटेन समेत दूसरे यूरोपीय देश भारत पर रूस से तेल न खरीदने के लिए दबाव बना रहे हैं। इस बीच इन ताकतवर देशों का double standard सामने आया है। दरअसल रूस के एक अधिकारी ने अमेरिका के दोहरे रवैये को लेकर सवाल उठाया है। रूसी अधिकारी ने कहा है कि रूस को दुनिया से अलग करने की कोशिश करने वाले अमेरिका ने ही उससे पिछले सप्ताह 43% ज़्यादा तेल खरीदा है। इससे पहले भारत के विदेश मंत्री डॉक्टर एस जयशंकर ने भी एक कार्यक्रम में यूरोप द्वारा रूस से मार्च में ज़्यादा तेल खरीदने की बात कही थी। उन्होंने कहा था, फरवरी में जंग शुरू होने के बाद मार्च में यूरोप ने रूस से 15% ज़्यादा तेल खरीदा है। अगर आप रूस से अगर आप रूस के तेल और गैस के प्रमुख खरीदारों को देखें तो इनमें ज़्यादातर यूरोपीय देश ही शामिल हैं। इस समय वहाँ पर जो ब्रिटेन की विदेश मंत्री थी एलिजाबेथ ट्रस, वो खुद का बचाव नहीं कर पाई इस मौके पर। उन्होंने कहा कि भारत एक संप्रभु देश है, ऐसे में हम भारत को नहीं कह सकते कि उसे क्या करना है। तो देखिए, आप इसको भारत की एक डिप्लोमेटिक जीत कह सकते हैं, क्योंकि external affair minister doctor S Jaishankar ने बड़ी सजगता और अच्छे तरीके से भारत की बात को वहां पे रखा है। देखिए, अब हम देखेंगे कि किसी देश या संस्था द्वारा लगाई जाने वाली पाबंदी या Sanctions क्या हैं। दुनिया भर में शांति और सुरक्षा स्थापित कराने के लिए यूनाइटेड नेशंस Sanctions को हथियार के तौर पर इस्तेमाल करते हैं। यूनाइटेड नेशन के चैप्टर सात के आर्टिकल 41 में इस बात का जिक्र किया गया है।
उन्नीस सौ छियासठ से अब तक यूएन सुरक्षा परिषद ने कुल 30 सैंक्शन लगाए हैं, जिनमें 14 अलग अलग देशों या संस्थाओं पर पाबंदी अब भी है। इसी तरह कोई देश अपनी सुरक्षा के लिए भी दूसरे देश पर इस तरह की पाबंदी लगा सकता है। पाबंदी या Sanctions मुख्य तौर पर पांच तरह की होती हैं। डिप्लोमेटिक सैंक्शन, इकोनॉमिक और trade sanction, military sanction, transport और ट्रैवल बैन, तकनीकी मामलों में लेन देन पर पाबंदी। अब देखिए पाबंदियों के उद्देश्य क्या होते हैं, किस वजह से जो है Sanctions लगाई जाती हैं। किसी व्यक्ति, संस्था या देश पर Sanctions उसके बिहेवियर में बदलाव या उसके किसी फैसले को कंट्रोल करने के लिए लगाया जाता है। जैसे कि अब अभी रशिया पर Sanctions लग रही हैं उसे कंट्रोल करने के लिए। और पाबंदी या Sanctions जो होती हैं उनके असर क्या होते हैं। सबसे पहले तो देखिए महंगाई बढ़ जाएगी, जो फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट है वो घटेगा, एक्सपोर्ट रिवेन्यू है वो भी कम हो जाएगा, देश पर कर्ज बढ़ जाएगा और इंटरेस्ट रेट भी बढ़ेगा। देखिए पाबंदी या Sanctions की राजनीति करने में दुनिया के दो संगठन और एक देश का ही बोलबाला रहा है। दुनिया भर के देशों को पता चल गया है कि हथियार अब किसी समस्या का समाधान नहीं है, इसलिए आज के समय में कोई भी शक्तिशाली देश अपनी महत्वाकांक्षा और कूटनीतिक सफलता के लिए सैन्य बल के बजाय इकोनॉमिक Sanctions लगाना पसंद करते हैं। इसी वजह से अमेरिका और European Union जैसी संस्था सैंक्शन लगाने पर ज़्यादा जोर देते हैं। दुनिया में सिर्फ दो संस्था और एक देश ऐसा है जिसके द्वारा लगाए जाने वाले पाबंदियों का असर किसी देश की इकोनॉमी पर देखने को मिलता है। इसमें पहला यूनाइटेड नेशंस है जिसके सदस्य दुनि, दुनिया के एक सौ तिरानवे देश हैं, 193। दूसरा European Union है जिसके 28 सदस्य देश हैं। वहीं तीसरे नंबर पर अमेरिका है जिसकी बातों को नाटो समेत कई छोटे देश मानते हैं। इस वक्त European Union, यूनाइटेड नेशंस और अमेरिका ने मिलकर दुनिया के 32 देशों या संस्थाओं पर पाबंदियां लगाई हुई हैं। अक्सर अमेरिका पर आरोप लगता है कि किसी क्षेत्र में अपना दबदबा कायम करने के लिए यूएस आर्थिक पाबंदियों का सहारा लेता है, साथ ही वह इसे अपनी विदेश नीति की तरह भी इस्तेमाल करता है। देखिए अगर आपको European Union और यूनाइटेड नेशन जैसी संस्थाओं का ये नहीं पता कि वो फंक्शनिंग कैसे करती हैं, कैसे काम करती हैं और कब बनी, तो हम अपनी एक जो ये वैश्विक संस्थाएं हैं इस प्रकार की, उनके बारे में एक पूरी सीरीज़ लेकर आएंगे जिसमें विस्तार से चर्चा करेंगे कि वो कब बनी, कौन-कौन से देश उनके सदस्य हैं और वो कैसे कैसे काम करती हैं। फिलहाल हम इसी टॉपिक पर आगे बढ़ते हुए बात करते हैं कि USA, European Union और यूनाइटेड नेशंस की पाबंदियों वाले देश और संस्थाएं कौन-कौन सी हैं। तो इसमें सबसे पहले अलकायदा है जो कि एक टेररिस्ट ग्रुप है, उसके बाद सेंट्रल अफ्रीका रिपब्लिक है, Congo, Guyana, Iraq, Iran, Lebanon, Libya, Mali, North Korea, Somalia, Sudan, Taliban और यमन। इन देशों पर USA, European Union और यूनाइटेड नेशन तीनों ने जो है Sanctions लगा रखी हैं।
अब इसके बाद European Union और USA ने जिन देशों के ऊपर पाबंदी लगा रखी हैं वो हैं बेलारूस, बुरुंडी, म्यांमार, युगोस्लाविया, रूस, सीरिया, वेनेजुएला और जिम्बाब्वे। अब जो अमेरिका है यानी कि USA, उसने किन देशों और संस्थाओं पे पाबंदी लगा रखी है वो है अफगानिस्तान, क्यूबा, रूस और निकारागुआ। इसके बाद European Union की पाबंदी वाले देश हैं चीन, Egypt, Haiti, Maldives, Moldova, Tunisia और अमेरिका। ये इंपॉर्टेंट है, देखिए अमेरिका पे भी जो European Union है उसने कुछ पाबंदियां लगा रखी हैं। देखिए अब बात करते हैं कि कैसे अमेरिका ने पाबंदियों के जरिए कई विकासशील देशों की इकोनॉमी को तबाह किया। वह यूरोपियन जो देश थे उनका भी इसमें अच्छा खासा हाथ रहा। तो सबसे पहले हम बात करते हैं वेन, वेनेजुएला की। तो वेनेजुएला का जो है आधिकारिक नाम बोलीवेरियन रिपब्लिक ऑफ वेनेजुएला है। प्राकृतिक संसाधनों से संपन्न होने के बावजूद आज इस देश के ज़्यादातर लोग खाने को भी तरस रहे हैं। इसकी वजह अमेरिका द्वारा इस देश पर 2017 से लगाई गई आर्थिक पाबंदियां हैं। वेनेजुएला के राष्ट्रपति निकोलस मदुरो पर लोकतांत्रिक अधिकारों के हनन का आरोप लगाते हुए वहां 2017 में हुए प्रदर्शनों के बाद अमेरिका और European Union ने वेनेजुएला पर आर्थिक पाबंदी लगा दी। इसे अक्सर राजनीति से प्रेरित बताया जाता है। इससे महंगाई बढ़ी और खाने पीने की सामानों का जो है अभाव हो गया। 2019 में वेनेजुएला की सत्ता में बैठे निकोलस मादुरो के खिलाफ विपक्षी नेता जुआन गुएदो के नेतृत्व में आंदोलन हुआ। यह आंदोलन मुद्रास्फीति, बिजली कटौती, जरूरी सामान की जो कमी थी उसको लेकर हुआ और इसकी जो अगुवाई है विपक्षी नेता खुआन गोइदो ने की। आंदोलन के दौरान ही गोइदो ने खुद को देश का राष्ट्रपति घोषित कर दिया, जिसे अमेरिका ने मान्यता दे दी। इस आंदोलन में पुलिस की गोली से चौदह लोगों की मौत हो गई। इसके बाद अमेरिका ने प्रतिबंध और कड़े कर दिए। संयुक्त राष्ट्र संघ की एक रिपोर्ट में इन आर्थिक पाबंदियों के बारे में लिखा गया है। इस इसमें लिखा गया है कि आम लोगों के मूल मानवाधिकारों का हनन जो है वेनेजुएला में हो रहा था। अब वेनेजुएला की इकोनॉमी पर अमेरिकी पाबंदी का जो असर है वो 2017 से आप इस ग्राफ में देख सकते हैं, लगातार डिक्लाइन होता चला गया। देखिए अब बात करते हैं क्यूबा की। क्यूबा 1960 में क्यूबा ने अमेरिका की कई कंपनियों का राष्ट्रीयकरण कर दिया। इसके साथ ही अमेरिका से आने वाले सामान पर भी एक्स्ट्रा टैक्स लगा दिया। इसके बाद अमेरिका ने जवाबी कार्रवाई में क्यूबा पर आर्थिक प्रतिबंध लगा दिए। अमेरिका को लगा कि ऐसा करने से क्यूबा जो है कम्युनिस्ट देशों से दूर चला जाएगा, हालांकि हुआ इसके उलट और क्यूबा जो है रूस से हर तरह की मदद लेने लगा। क्यूबा रूस का क्लाइंट स्टेट बन गया, मतलब आर्थिक, राजनीतिक और सैन्य मामलों में रूस पर निर्भर हो गया। अमेरिका ने फिर उन्नीस सौ बानवे और उन्नीस सौ छियानवे में कानून पास कर क्यूबा पर प्रतिबंध जो हैं और कड़े कर दिए, लेकिन क्यूबा उनको भी झेल गया। बराक ओबामा ने क्यूबा पर लगाई गई पाबंदियों में ढील दी, लेकिन बाद में डोनाल्ड ट्रंप ने क्यूबा को आतंक पैदा करने वाले देशों की लिस्ट में फिर से डाल दिया।
तो अब बात करते हैं ईरान की। दुनिया के सबसे ज़्यादा तेल भंडार वाले देशों में शामिल ईरान की अर्थव्यवस्था खस्ता हाल हो चुकी है। दरअसल अमेरिका नहीं चाहता कि ईरान परमाणु शक्ति बने। इस वजह से अब ईरान की स्थिति 1979 की इस्लामी क्रांति के दौरान से भी खराब हो गई है। तब दुनिया से अलग होकर भी ईरान की वो हालत नहीं थी जो आज है। ईरान और अमेरिका की दुश्मनी चालीस साल पुरानी है। अमेरिका ने 1979 में ही ईरान पर आर्थिक पाबंदी लगा दी थी। तब से अब तक ईरान की इकोनॉमी बर्बाद हो गई है। इस वक्त ईरान की इकोनॉमी 40 साल में सबसे खराब दौर से गुजर रही है। 2017 के बाद से अब तक हर साल ईरान की जो इकोनॉमी है लगभग एक परसेंट की दर से ग्रोथ कर रही है। 2015 में अमेरिका और ईरान के बीच एक डील हुई, जिसमें ईरान इस बात पर राजी हुआ कि वह परमाणु बम नहीं बनाएगा। हालाँकि बाद में अमेरिका ने दावा किया कि ईरान जो है परमाणु बम बना रहा है। 2015 के बाद ईरान की इकोनॉमी में 2016 और 2017 में वृद्धि देखी गई थी। 2016 में साढ़े बारह प्रतिशत की दर से ईरान की जो इकोनॉमी बढ़ी, लेकिन 2019 में फिर पाबंदी लगाए जाने से ईरान की अर्थव्यवस्था तबाह हो गई। इस दौरान जब भारत ने ईरान से तेल खरीदना जारी रखा तो अमेरिकी अखबार द वॉल स्ट्रीट जर्नल ने लिखा था, Delhi is out. Wall Street Journal ने लिखा कि Delhi is turning out to be the mullahs last friend. इसका मतलब यह है कि भारत मुल्लाओं यानी ईरानियों का आखिरी दोस्त या उम्मीद रह गया है। और अब बात करते हैं इराक की। तो 2 अगस्त 1990 को इराक ने कुवैत पर हमला कर दिया। इसके बाद अमेरिका, European Union और यूनाइटेड नेशंस तीनों ने इराक पर पाबंदी लगा दी। ऐसा इसलिए किया गया था कि इराक खतरनाक हथियारों से कुवैत पर हमला करना बंद कर दे। हालाँकि इसके बाद इराक को कुवैत पर हमला बंद करना पड़ा था। बाद में इस पाबंदी की वजह से इराक के आम लोगों को काफी मुश्किलों का सामना करना पड़ा। इस दौरान इराक में बेरोजगारी और महँगाई दोनों बेहद तेजी से बढ़ गई थी। इस घटना के करीब तेरह साल बाद जो यूनाइटेड नेशन है उन्होंने ये इराक पर लगाई हुई पाबंदी को हटा दिया। अब किस्सा 1998 का, जब अमेरिका ने भारत पर पाबंदियाँ लगाई थी। 1998 में अटल बिहारी वाजपेयी के नेतृत्व वाली भारत सरकार ने एक बड़ा फैसला लिया था। इसके तहत भारत ने गोपनीय तरीके से पोखरण में परमाणु परीक्षण किया था। भारत ने इस परमाणु परीक्षण से अमेरिका समेत दुनिया भर के देशों को चौंका दिया था। अमेरिका भारत के इस फैसले के खिलाफ था। इसके बाद अमेरिकी अमेरिकी राष्ट्रपति बिल क्लिंटन ने भारत से अपने राजदूत को वापस बुलाने के साथ ही भारत पर कई तरह के इकोनॉमिक प्रतिबंध लगा दिए थे। 2001 में अमेरिका में जॉर्ज बुश की सरकार बनने के बाद अमेरिका ने भारत पर लगाए गए आर्थिक प्रतिबंधों को हटाया। अमेरिका द्वारा लगाई गई पाबंदियाँ पाबंदियों के दौरान भारत को दी जाने वाली हर तरह से आर्थिक मदद को रोक दिया गया था। इससे भारत को 142 अमेरिकी बिलियन डॉलर का जो है नुकसान हुआ था। भारत, अमेरिका ने भारत को सभी तरह के डिफेंस टेक्नोलॉजी ने, डिफेंस टेक्नोलॉजी देने से मना कर दिया था। साथ ही अमेरिका ने वर्ल्ड बैंक से मिलने वाले लोन या मदद को, को लेकर भी विरोध जताया था। देखिए, अमेरिका द्वारा लगाई गई पाबंदियों का भारत ने कई बार जो है बड़ा करारा जवाब दिया है।
बात करें अनाज संकट की तो उन्नीस में भारत में अनाज का संकट हो गया था। इस समय लाल बहादुर शास्त्री देश के प्रधानमंत्री थे। अमेरिका से भारत आने वाले अनाज पर वहाँ की सरकार ने पाबंदी लगा दी थी। इसके बाद शास्त्री जी ने अमेरिका से मदद मांगी तो बदले में अमेरिका ने कुछ शर्तों के साथ अनाज देने की बात कही। शास्त्री जी जानते थे कि अमेरिका से अनाज लिया तो देश का स्वाभिमान कम हो जाएगा। ऐसे में उन्होंने सप्ताह में एक दिन उपवास करने की बात कही, लेकिन अमेरिका से अनाज नहीं लिया। अगली फसल आने के बाद देश में फिर से अनाज की कमी दूर हो गई थी। ये वही समय था जब प्रधानमंत्री का जो घर है उसमें लाल बहादुर शास्त्री ने हल चलाया था। इसके बाद बात आती है बांग्लादेश विभाजन की, तो उन्नीस सौ इकहत्तर में इंदिरा गांधी की सरकार ने बांग्लादेश की आज़ादी के लिए सेना भेजने का फैसला किया। इसके बाद अमेरिका ने 14 दिसंबर उन्नीस सौ इकहत्तर को सैन्य वापसी की मांग करते हुए यूएन में भारत के खिलाफ प्रस्ताव किया था। अमेरिका के खिलाफ भारत का साथ देते हुए सोवियत रूस ने प्रस्ताव को वीटो के जरिए खत्म करवा दिया था। अब देखिए कौन कौन से देश थे जिन्होंने भारत के खिलाफ अमेरिका के प्रस्ताव के पक्ष में वोट किया था। अर्जेंटीना, बेल्जियम, बुरुंडी, चीन, Italy, Japan, Nicaragua, Sierra Leone, Somalia, Syria, ये सारे देश थे जिन्होंने जो है भारत के खिलाफ वोट किया अमेरिका के प्रस्ताव के पक्ष में, लेकिन रूस ने उसको वीटो कर दिया था उसी टाइम। उस वक्त अमेरिका ने भारत पर हमले के लिए अपने सातवें बेड़े को भी भेजा था, जिसके जवाब में रूस ने भी भारत के समर्थन में अपनी नौसेना को उतार दिया था। इसके साथ ही अमेरिका ने भारत को पाबंदियों की धमकी भी दी। इस दबाव के बाद भी भारत नहीं झुका और बांग्लादेश आज़ाद हुआ, जो कि आज आपके सामने है। तो जो हम पूरे जिस वीडियो में बात कर रहे हैं वो अमेरिका के दोहरे चरित्र की बात कर रहे हैं, और ये खाली आज रूस यूक्रेन युद्ध के दौरान नहीं है, ये कभी से है। अमेरिका को जहां अपना फायदा दिखा वो अपना काम करते हैं, लेकिन भारत ने बड़ी सख्ती से जो है पहले भी उनका जवाब दिया था और आज भी जवाब दे रहे हैं। अब बात प्रतिबंधों की हो रही है तो देखिए एक बार जान लेते हैं कि वो कौन कौन से देश हैं जिन पर सबसे ज़्यादा प्रतिबंध लगे हैं। तो सबसे ज़्यादा रूस पर लगे हैं प्रतिबंध, जो कि हैं पाँच हज़ार पाँच सौ बत्तीस। ईरान पर जो प्रतिबंध लगे हैं वो तीन हज़ार छः सौ सोलह, सीरिया पर दो हज़ार छः सौ आठ, उसके बाद नॉर्थ कोरिया दो हज़ार सतहत्तर, उसके बाद वेनेजुएला छः सौ इक्यावन और म्यांमार पे पाँच सौ दस और क्यूबा पे जो हैं दो सौ आठ प्रतिबंध अभी तक लग चुके हैं। देखिए रूस पर अब भी लगातार प्रतिबंध लग रहे हैं, तो एक बार ये जान लेते हैं कि आज से पहले रूस पर किन किन देशों ने सबसे ज़्यादा प्रतिबंध लगाए हैं। तो USA ने रूस पर सबसे ज़्यादा प्रतिबंध लगाए हैं जो हैं ग्यारह सौ चौरानवे, उसके बाद कनाडा ने नौ सौ आठ, स्विट्जरलैंड ने आठ सौ चौबीस, European Union ने सात सौ छियासठ, फ्रांस ने सात सौ साठ, ऑस्ट्रेलिया ने छः सौ तैंतीस, यूके ने दो सौ इकहत्तर और जो अलग अलग कंट्रीज हैं उन्होंने एक सौ छिहत्तर जो प्रतिबंध हैं रूस पर अब तक लगाए हैं।
तो इसी के साथ ही डिस्कशन आज यहीं पे समाप्त होता है। और अगर आप स्क्रीन पर दिए गए किसी भी एग्ज़ाम की तैयारी कर रहे हैं, जैसे एसएससी है, एसएससी सीजीएल है, एसएससी एमटीएस है, ये सारे एसएससी के एग्ज़ाम्स हैं। इसके बाद बैंकिंग है, टीचिंग है, सिविल सर्विसेज है, रेलवे एग्ज़ाम्स है, इंजीनियरिंग के हैं, डिफेंस के हैं, स्टेट गवर्नमेंट्स के हैं, या फिर जो आगे हैं इंजीनियरिंग एंट्रेंस एग्ज़ाम है, पुलिस एग्ज़ाम है, इंश्योरेंस के एग्ज़ाम हैं, nursing, other government exams, N R A C E T, campus placement से रिलेटेड अगर आप किसी की तैयारी कर रहे हैं, एम बी ए एंट्रेंस एग्ज़ाम है, अंडर ग्रेजुएट एंट्रेंस एग्ज़ाम है, अकाउंटिंग एंड कॉमर्स का कोई एग्ज़ाम है, अगर आप स्क्रीन में दिए गए किसी भी किसी भी अगर एग्ज़ाम की तैयारी कर रहे हैं तो आप Testbook की जो टेस्ट सीरीज़ है वो ज्वाइन कर सकते हैं और हमारा जो कूपन कोड है आप वो यूज़ कर सकते हैं, जिससे आपको लगभग थर्टी परसेंट तक का जो है डिस्काउंट मिल जाएगा। और आप इसको इंस्टॉल करने के लिए वीडियो के डिस्क्रिप्शन को भी चेक कर सकते हैं। आज के टॉपिक के बारे में आप क्या राय रखते हैं तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं, ताकि हम आपको उस कंटेंट पे अच्छे तरह से रिसर्च करके, एक्सप्लोर करके आपको और बेहतरीन कंटेंट जो है प्रोवाइड करवा सकें। Thank you.